तो नमस्कार स्टूडेंट्स, कैसे आप सभी? आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel sandeepdubey cgpsc में। आज हम लोग फीफा विश्व कप 2022 के संस्करण के बारे में बात करेंगे कि कैसा रहा सिनेरियो, कैसा रहा गेम। चूंकि आपको पता चल गया होगा कि इस साल का जो विजेता है वो अर्जेंटीना है। अगर बात करूँ नंबर में चौथे बार है, चौथा बार आयोजन हुआ था 1930 में, आ गए दो बार रुका था, कब कब रुका था देखेंगे। वर्तमान में किन्हें भारत से बुलाया गया एज अ गेस्ट ये भी देखेंगे। अगर आप इस चैनल में नए होंगे तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब करके अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। चर्चा करते हैं कि फीफा विश्व कप 2022 चर्चा में क्यों है, तो चर्चा में क्यों है, हमारे पीएससी के लिए इसका महत्व क्या है, ये सब चीज़ों को देखेंगे। देखिए मैं आपको बता दूं, 2022 फीफा वर्ल्ड कप, ठीक, बेशक भारत इसका हिस्सा नहीं है, भारत इसका हिस्सा नहीं है, लेकिन भारत में इसके चाहने वाले बहुत हैं। अगर भारत में इस परिप्रेक्ष्य में बात करूं तो फुटबॉल प्रेमियों की संख्या तो काफ़ी हद तक है। तो Cgpsc प्रीलिम्स के लिए या सीजी व्यापम के लिए या CGSI के लिए महत्वपूर्ण क्यों हो जाता है? क्योंकि इससे डायरेक्ट प्रश्न आएंगे, खेल से संबंधित है ये। अगर आप Cgpsc की तैयारी कर रहे होंगे तो पेपर नंबर सेवन में जो अंतर्राष्ट्रीय खेल से संबंधित जितने भी संस्थान है ना, उसमें फीफा को आप पढ़ते हैं, ठीक, तो उसके लिए भी महत्वपूर्ण है। फिर आपको ये चीज़ तो ध्यान में रखना होगा यार कि भारत में भी फीफा या फिर फुटबॉल खेलने वाले व्यक्तियों की कोई कमी नहीं है। बेशक हमारा रैंक विश्व स्तर में काफ़ी कम है, पर ये नाम तो आप कभी नहीं भूल सकते। नाम है सुनील छेत्री, सुनील छेत्री जी, ठीक, छेत्री जी ये ऐसे व्यक्ति है ना जो विश्व में गोल कीपिंग के मामले में या फिर गोल करने के मामले में तीसरे नंबर पर है। तो पहले नंबर पर रोनाल्डो, फिर मेसी, फिर ये नाम आपको दिख जाएगा, कभी-कभी दूसरे नंबर में था, पर अगर कंटिन्यू मैच खेलते तो बेशक ये पहले नंबर में भी जा सकते थे। पर ये हमारे देश के सबसे अच्छे प्लेयर में से एक है और इनका हम बहुत बहुत ज़्यादा दिल से इनके लिए प्यार और इज्जत है। We love you Sunil Chhetri ji. अब स्टार्ट करते हैं अपने सेशन को। अब इस चर्चा में क्यों है, क्यों है? क्योंकि देखिए फीफा वर्ल्ड कप का आयोजन 20 तारीख से 20 नवंबर से 18 दिसंबर के बीच हुआ। 18 तारीख को क्या था फाइनल, ठीक। इस आयोजन में जो कतर के प्रमुख थे, कतर के प्रमुख का क्या नाम था? अमीर शेख तमीम बिन अहमद अल थानी, थानी नाम याद रखना, के निमंत्रण पर हमारे वर्तमान भारत के जो उपराष्ट्रपति हैं जगदीश, जगदीप धनखड़ जी और फीफा के जो शुभारंभ किए, मतलब इस फाइनल में शुभारंभ जो किए, उनका नाम है दीपिका पादुकोण जी, दीपिका, दीपिका पादुकोण कपूर जी, कपूर जी को यहाँ पर एज अ शुभंकर या फिर शुभ आरंभ के रूप में इनको इनवाइट किया गया था। तो ये हमारे लिस्ट में महत्वपूर्ण हो जाता है। साथ ही आपको याद रखना, ये आयोजन 20 नवंबर से 18 दिसंबर तक चला, मतलब 29 दिनों तक चला, मतलब अब तक का सबसे कम दिनों में आयोजित होने वाला है पहला वर्ल्ड कप है, इसको ध्यान में रखना, ठीक। इससे पहले आपको ये चीज़ समझना होगा कि FIFA World Cup 2022 का कौन सा संस्करण था। तो मैं आपको बता दूं, ये संस्करण था 22वां नंबर का। कितने देशों ने भाग लिया? 32 देशों ने, ठीक। प्रारंभ कब हुआ? 1930 में प्रारंभ होता है ये फीफा वर्ल्ड कप, ठीक। पहला इसका प्रायोजन होता है और द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान 1942 और 1946 में ये रुक जाता है, मतलब नहीं होता। कितने वर्षों में होता है? प्रत्येक चार सालों में होता है, ठीक। तो 1930 से जब आप काउंट करेंगे ना, बयालीस और छियालीस को छोड़ के, तो 2022 का जो संस्करण था वो कौन से क्रम का मिल जाएगा आपको? बाईसवां क्रम के। ओके, आगे बात करते हैं। क्योंकि जैसे हमको पता है कि फीफा वर्ल्ड कप की जो टीमें हैं उसके बारे में अगर बात करें, देखिए फीफा वर्ल्ड कप में कुल कुल बत्तीस टीमें हैं, कुल बत्तीस टीमें थी और हर एक टीम को चार वर्ग में डिवाइड किया गया था। तो अगर आठ चार वर्ग में डिवाइड किया जाता है तो कितना समूह बन जाता है, कितना ग्रुप? आठ ग्रुप। तो फीफा वर्ल्ड कप में जो बत्तीस टीमों को आठ group A B C D में विभाजित किया गया था, ठीक है। और हर एक टीम का जो शीर्ष ग्रुप था, मतलब मान लो इसमें से ये दोनों में से ये जीता, ये दोनों में से ये जीता, तो ये आपस में मुकाबला करके फिर आगे बढ़ेंगे। तो ऐसा एक पूरा सिनेरियो बनता रहा, चलता रहा। अब अब अगर मैं बात करूं FIFA World Cup 2022 में देशों का जो समूहवार है विभाजन कैसे होता है, जैसे ए ग्रुप में ध्यान में रखना, ए में कतर है इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, Qatar, Ecuador, Senegal, Netherland. Okay, B में कौन सा ग्रुप आएगा? बी में है इंग्लैंड, ईरान, यूएसए, वेल्स, ये सब अच्छे अच्छे देश हैं। ओके, और मैं बता दूं इंग्लैंड एक ऐसा देश है ना जो फेयर प्ले अवार्ड में पहला नंबर प्राप्त किया था, जो आगे देखेंगे। ओके, सी ग्रुप सी को आपको इसलिए याद रखना है क्योंकि ये है विजेता team, Argentina, Saudi Arab, Mexico, Poland, ठीक। और ग्रुप डी को याद रखना है क्योंकि यहाँ उप विजेता टीम है फ्रांस, ऑस्ट्रेलिया, डेनमार्क, ट्यूनेशिया। उसी प्रकार से ग्रुप ई में Spain, Costa Rica, Germany, Japan, F में बेल्जियम, कनाडा, मोरक्को, जी में ब्राजील, सर्बिया, स्विट्जरलैंड और एच में पुर्तगाल, घाना, उरुग्वे और दक्षिण कोरिया मिला। ये अलग अलग डिवाइड किया गया था, तो ऐसा कुछ एक सिस्टम बनाया गया था इसमें टीमों को विभाजित किया गया। आगे बात करते ओके आगे बात करते हैं कि फीफा वर्ल्ड कप 2022 का जो शुभांकर था उसका क्या नाम था। तो इस वर्ष के शुभांकर का नाम था लाइव। लाइव लाइव मतलब क्या होता है? देखो अरब देश में आयोजित होने वाला है पहला वर्ल्ड कप था, ठीक। लाइव का मतलब होता है सुपर शानदार खिलाड़ी, या फिर बोल सकते हैं सुपर कौशल खिलाड़ी, ऐसा खिलाड़ी जो सर्वश्रेष्ठ है, तो इसका अर्थात ये होता है। और साथ ही जो अरबवासी जो कैप पहनते हैं ना अपने हेड में, तो उसको ही बोला जाता है लाइव। देखते हैं लाइव कैसा दिखता है। ये देखिए, ये लाइव का तस्वीर है, यही उसका शुभांकर है। ये जो दिख रहा है ना, ये ये जो सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी रहते हैं ना उन्हीं को मिला जाता है, मिलता है। इसी कारण इसको आपको ध्यान में रखना है। अब प्रश्न ये उठता है कि बस्तर में, सॉरी कतर में फीफा वर्ल्ड कप 2022 का आयोजन कैसे मिला? तो देखिए मैं आपको बता दूं, देखो 2010 में कतर ने अमेरिका, दक्षिण कोरिया, जापान और ऑस्ट्रेलिया की बोलियों को पछाड़ते हुए फीफा के 22 कार्यकारी सदस्यों के एक मत पत्र को जीतने के बाद, जैसे ये मत पत्र जो देश इस आयोजन में जीते हैं ना, तो उनको आगामी खेलों के आयोजन का प्रतिनिधित्व करने का मौका मिलता है। और इस वजह से ये इस मतलब अरब देश से पहला ऐसा देश है जो इस वर्ल्ड कप को आयोजित किया, फीफा।
फुटबॉल फेडरेशन, ठीक, ध्यान में रखना। अब देखते हैं, मतलब फुटबॉल इंटरनेशनल फेडरेशन एसोसिएशन, ठीक है। अब देखिए, अभी वर्तमान में आज ही का न्यूज़ है 2023 मतलब 22 में, मतलब अगला जो विश्व कप होगा इसके जो जिसका शेड्यूल नहीं जारी किया गया है, तो मोदी जी बोलते हैं, जो हमारे देश के प्रधानमंत्री है, कि इस वर्ल्ड कप को देख के एक चीज़ तो समझ आ गया कि भारत में जो फुटबॉल प्रेमियों की संख्या में कोई कमी नहीं है, तो हम कोशिश करेंगे जब हमको मौका मिले तो हम फीफा वर्ल्ड कप भारत में आयोजित करेंगे। क्योंकि अंडर नाइन्टी का, का जो फीफा वर्ल्ड कप है वो तो भारत में आयोजित होता है, तो इस साल का भी भारत में आयोजित हुआ है, इसलिए आपको ध्यान में रखना है। ओके, ठीक है, कुछ और बात करते हैं। 20 से 18 दिसंबर तक चला, 29 दिनों तक चला, इसको तो ध्यान में रखना ही है आपको। ओके, अब देखिए, ये फीफा वर्ल्ड कप का 22वां संस्करण था, ठीक। अच्छा, इसका अगर आपको पीडीएफ चाहिए, ये फोटो चाहिए, तो कृपया करके Telegram link में ज्वाइन हो जाइए, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से ज्वाइन होकर इसको डाउनलोड करके एक बार आप देख सकते हैं। अच्छा, 2018 का संस्करण, 2018 संस्करण कहाँ हुआ था भैया? रूस में, तो इसको ध्यान में रखिएगा। और आपको बताना है 2026 और 2030 का आयोजन फीफा वर्ल्ड कप कहाँ होगा। अब देखते हैं कैसे कैसे प्रश्न आ सकते हैं। इसको आप फैक्चुअल के रूप में भी लीजिएगा और स्टैटिक के रूप में भी लीजिएगा और क्वेश्चन आंसर के फॉर्मेट में लीजिएगा, क्योंकि इसके साथ विकल्प रहेगा तो ऐसे क्वेश्चन आने की संभावना रहेंगी, ठीक है। देखते हैं कि फीफा वर्ल्ड कप 2022 में किसे गोल्डन बॉल अवार्ड से सम्मानित किया गया। तो ये नाम है लियोन मेसी, कहाँ के हैं? अर्जेंटीना के, कप्तान भी रहे हैं। ओके, अगला प्रश्न बात करूं तो फीफा वर्ल्ड कप में जो गोल्डन बूट अवार्ड है, जो सर्वाधिक गोल करते हैं, नाम बताइए, जो सर्वाधिक गोल की इस वर्ल्ड कप में, वो फ्रांस मतलब उप विजेता टीम था और उसके जो प्रमुख खिलाड़ी थे किलियन एम्बाप्पे, किलियन एम्बाप्पे, ध्यान में रखना। ओके, अगला प्रश्न के बारे में बात करूं कि फीफा वर्ल्ड कप 2022 में किन्हें गो, ग्लो, गोल्डन ग्लोब अवार्ड से सम्मानित किया गया, तो ये नाम को आपको ध्यान में रखना है। ये अर्जेंटीना के खिलाड़ी हैं, इनका नाम है इमिलियानो मार्टिनेज, इमिलियानो मार्टिनेज, तो मार्टिनेज करके इसको ध्यान में रखिएगा। ओके, अगला अगर मैं बात करूं young player award FIFA world cup में किन्हें प्राप्त हुआ, तो ये नाम है, ये अर्जेंटीना के खिलाड़ी हैं एंजो फर्नांडेज, एंजो फर्नांडेज, ये भी नाम ध्यान में रखिएगा। देखिए सब नाम तो ध्यान में नहीं रख सकते, लेकिन जो इंपॉर्टेंट है ना, जो आने वाला क्वेश्चन है उसको एक बार देख ही लीजिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं कि फीफा वर्ल्ड कप में किन्हें Budweiser player of the trophy का अवार्ड मिला, तो ये नाम है लियोन मेसी, कहाँ के हैं? अर्जेंट, अर्जेंटीना के, ठीक है। और अगर मैं बात करूं कि वर्ल्ड कप 2022 में, फीफा वर्ल्ड कप 2022 में फेयर प्ले अवार्ड कौन से देश को मिला, तो आप यहाँ पर कतर ना करिएगा, ना फ्रांस करिएगा, ना ही अर्जेंटीना करिएगा, इसका आंसर क्या होगा? इंग्लैंड।
ओके, अगर बात करूँ सर्वाधिक गोल के मामले में तो ये फ्रांस के खिलाड़ी हैं जिसको हमने देखा किलियन एम्बाप्पे, इनको ये सर्वाधिक गोल किए हैं इस वर्ष में। ओके, FIFA World Cup 2022 की जो फुटबॉल अर्जेंटीना के कप्तान थे कौन थे? लियोन मेसी। और इन्हीं के नाम में याद रखना इनके प्रमुख कोच का, लियोन स्कैलोनी, स्कैलोनी, स्कैलोनी। जब विजेता टीम को देखें तो उप विजेता टीम को कैसे भूल सकते हैं, बिल्कुल क्वेश्चन आएगा। FIFA World Cup 2022 में फ्रांस फुटबॉल टीम के कप्तान, तो इनके कप्तान को आपको ध्यान में रखना है हुगो लॉरिस। और इसके इनके जो कोच थे ना उनका नाम याद रखिएगा Didier Deschamps, Didier Deschamps. ये कहाँ के हैं? ये फ्रांस के कोच हैं। और ऊपर में देखो कप्तान। ओके, जो विजेता टीम है FIFA World Cup 2022 में उनको कितना राशि प्रदान किया गया प्रथम पुरस्कार के रूप में? तो ये राशि है लगभग बयालीस, बयालीस मिलियन डॉलर, बयालीस मिलियन डॉलर, मतलब अगर भारतीय राशि में इसको तब्दील करूँ, कन्वर्ट करूँ तो 344 करोड़ के आसपास होगा। बहुत पैसा होता है भाई। जबकि अगर उप विजेता टीम को कितना मिला है, मतलब फ्रांस को कितना मिला है, ये तीस बिलियन डॉलर, तीस मिलियन डॉलर कितना होता है? 245 करोड़। ओके, विजेता टीम अर्जेंटीना, तो विजेता टीम अर्जेंटीना ने 2022 के अलावा कितने बार और इस वर्ल्ड कप को जीत चुके हैं? मतलब 1978 एक याद नाम रखना, डेट 86 और 2002 और इस वर्ष का 2022, मतलब चौथा, ये चौथवा संस्करण है जो उस देश ने जीता। और आपको बताना है कमेंट सेक्शन में बिल्कुल कि सर्वाधिक बार जीतने वाला जो टीम है उसका नाम बताना है, सबसे ज़्यादा किसने जीता और दूसरे नंबर में सबसे ज़्यादा किसने जीता, तो पहला और दूसरा क्रम और तीसरा क्रम भी बता दीजिएगा, और सबसे कम किसने जीता ये भी क्रम बता दीजिएगा। कुल कितने टीम है यार? 32। कौन सा संस्करण? 22। फिर से बता दूं, 20 नवंबर से 18 दिसंबर तक। अगला, अगला क्वेश्चन के बारे में बात करूँ तो गोल्डन बॉल अवार्ड किन्हें प्रदान किया गया? तो लियोन मेसी, अर्जेंटीना के कप्तान। तो इस प्रकार से आप इसको ध्यान में रखिएगा, ये बहुत ही महत्वपूर्ण सेशन है दोस्तों, इसको आप एक बार पूरा देखें ताकि आपका, आपकी जितनी भी चीज़ें क्लियर हो सकें। मिलते हैं अगले वीडियो में। God bless you.